नेक्स्ट जो चीज़ हम देख रहे हैं वो है is even और isodd. देखिए, इससे पहले हमने बेसिक में आपको even और ऑड के बारे में बताया था कि odd नंबर किसको कहते हैं और even नंबर किसको कहते हैं। ऑड और even यानी जिसका डिवाइड अगर टू से पूरा चला जाता है तो even नंबर होता है और जिसका डिवाइड पूरा नहीं जाता है तो वो odd नंबर होता है। तो even और ऑड के बारे में हमें आगे और जानकारी अगर लेनी है तो इस even और isodd से हम ले सकते हैं। जैसे हमें ये पता चलना चाहिए कि ये जो नंबर है ये even है या ऑड है, तो ये कैसे पता चलेगा कि अगर किसी नंबर को हमें कन्वर्ट करना है even नंबर में तो हम even का फार्मूला लगा देते हैं, उसको ऑड में कन्वर्ट करना है तो ऑड का फार्मूला लगा देते हैं। किसी नंबर से किसी दूसरे नंबर का हम डिवाइड करते हैं, लास्ट में जीरो या वन बचता है तो हमें पता चल जाता है कि ये का odd नंबर है, ये आपका even नंबर है। जैसे यहाँ पे हमें एक मॉड का फार्मूला यूज करना है और वहाँ पे हमें ये देखना है कि लास्ट में क्या बचता है, किसी का हम डिवाइड करें, जैसे 45 में हमने डिवाइड किया, 45 में हमने डिवाइड किया 2 का। अब हम इसको क्लोज करते हैं तो लास्ट में बचता है वन। वन जो है आपका odd नंबर है, इसीलिए जो नंबर आपको दिया जा रहा है अगर वो लास्ट में शेषफल जब बचता है तो वो वन बचता है, तो इसका मतलब वो odd नंबर है, और अगर वो जीरो बचता है तो वहाँ पे वो even नंबर है। यहाँ पे हमें ये देखना है कि इस नंबर को even कहें या ऑड कहें, तो ये नंबर हमारा is even या isodd से क्लियर होगा कि ये नंबर आपका even नंबर है या odd नंबर है। तो हम यहाँ पे इस even का फॉर्मूला लगाते हैं, ब्रैकेट ओपन करते हैं, इस नंबर को हम लेते हैं। ये नंबर अगर आपका even नंबर है तो यहाँ पे आपको मिलेगा ट्रू, और अगर ये odd नंबर है तो वो मिलेगा आपको फॉल्स। देखिए हम इसको क्लोज करते हैं, एंटर करते हैं, तो देखिए यहाँ पे फॉल्स है। इसका मतलब ये है कि ये even नंबर ना होके ये odd नंबर है। हम इसको ड्रैग करते हैं, सभी नंबर का हमें पता चल जाता है कि ये odd नंबर है या even नंबर है। फॉल्स और ट्रू से हमें ये आइडेंटिफाई नहीं हो रहा है कि कौन सा even है कौन सा ऑड है। इसके लिए हम क्या करते हैं, इसी नंबर का हम डिवाइड करते हैं। हम यहाँ पे मॉड का फॉर्मूला यूज करते हैं, तो कंसेप्ट जो है वो अच्छे से क्लियर हो जाएगा। ये हमने यहाँ पे ले लिया और इसको हम थोड़ा सा फॉर्मेट भी सेम दे देते हैं। अब यहाँ पे हमें इस नंबर का डिवाइड करना है, तो मॉड का फॉर्मूला लगाते हैं। इस नंबर को हम डिवाइड करते हैं टू से, क्योंकि हर वो नंबर जो टू से डिवाइड हो जाएगा उसका शेषफल जीरो बचेगा, और जो टू से डिवाइड पूरा नहीं होगा उसमें रिमाइंडर आपका वन या थ्री या फाइव ऐसे बचेगा। यानी even नंबर में अगर वो बचता है तो वो even है। देखिए आप इसको पहले देख लेते हैं, मॉड का फॉर्मूला हमने लगाया, एंटर किया, लास्ट में बच रहा है वन, इसका मतलब है वन यानी ये odd नंबर है, इसीलिए लास्ट में शेषफल वन बच रहा है क्योंकि इस नंबर में दो का भाग पूरा नहीं जा पा रहा है। हम इसको ड्रैग करते हैं, देखिए, ये नंबर हमें यहाँ पे ट्रू मिला था, ये सारे फॉल्स है, इसका मतलब ये सारे ऑड नंबर है, even नहीं है, इसमें से एक भी नंबर even नहीं है। 789 से लेकर 545 तक कोई भी even नंबर नहीं है। क्यों नहीं है? क्योंकि हमें ये देख के पता चल गया है कि लास्ट में शेषफल वन बच रहा है और जहां वन बच रहा है इसका मतलब वो ऑड नंबर है, और जहां जीरो बच रहा है इसका मतलब ये even नंबर है। इसको भी हम चेक करके देख लेते हैं। अगर आप अलग से एक बार और लगाना चाहते हैं, मॉड का फॉर्मूला हम लगा के देख लेते हैं। इस नंबर को हमने टू से अगर डिवाइड किया तो रिमाइंडर जीरो बचेगा। इसका मतलब है ये वाला नंबर जो है वो आपका even है और ये वाला नंबर आपका ऑड है। जिसमें आपको रिमाइंडर वन बच रहा है वो आपका ऑड नंबर है, जिसमें रिमाइंडर आपका जीरो बच रहा है वो आपका even नंबर है। तो ये यहाँ तक हमारी बात क्लियर होती है। लेकिन कुछ ऐसी कंडीशन है जहां पे even और ऑड को अलग अलग करना हो, तो वहां पे हम कैसे करेंगे, इसको हम नेक्स्ट एग्जांपल समझते हैं। कुछ नंबर्स दे रखे हैं, स्टूडेंट के नाम है और उनके रोल नंबर्स हैं। हम ये चाहते हैं कि सारे even नंबर इनमें से रोल नंबर्स में जितने भी even नंबर हैं वो सारे एक रूम नंबर में आ जाएं, और जो रेस्ट ऑड नंबर वाले हैं रोल नंबर हैं वो एक नेक्स्ट रूम नंबर टू में आ जाए। तो इसको आइडेंटिफाई करने के लिए हमें यहाँ पे एक फॉर्मूला लगाना है। लगाना हमें isodd या is even लगाना है, लेकिन उसके साथ हमें एक कंडीशन भी देनी है। तो वो कंडीशन हम देंगे इफ के साथ। इक्वल टू किया, इफ फार्मूला लगाया। सबसे पहले इसमें लॉजिकल टेस्ट पूछा जा रहा है, तो लॉजिकल टेस्ट में हमें फॉर्मूला देना है इस ऑड का। हमने इस ऑड फार्मूला लगाया, ब्रैकेट ओपन करके ये वाला जो सेल है हमारा रोल नंबर वाला, जिसको हमें ऑड या even बताना है कि ये ऑड है या even है, ये चीज हम समझ चुके हैं पहले कि कौन सा ऑड नंबर होता है कौन सा even नंबर होता है। लेकिन यहाँ पे जब हम इफ कंडीशन लगाते हैं तो इफ कंडीशन के साथ वो ऑटोमेटिकली ये बता देगा कि ये is even है, यानी ये even नंबर है या ऑड नंबर है। उसी के अकॉर्डिंग वो रूम नंबर वन या रूम नंबर टू में उस बच्चे को शिफ्ट करेगा। तो कैसे करेगा, ये हमने लिया सेल एड्रेस उसका, इसको हमने क्लोज कर दिया, कॉमा वैल्यू इफ ट्रू, तो यहाँ पे हमें लेना है double inverted comma room number, room number one. अगर सी टू वाली वैल्यू, सी टू वाली वैल्यू अगर ऑड है तो, तो वो रूम नंबर वन में जाएगा, और अगर नहीं है, और अगर नहीं है तो वो रूम नंबर टू में जाएगा। Double inverted comma open room number two, यानी सी टू वाली वैल्यू अगर ऑड नंबर है तो वो रूम नंबर वन में रहेगा, और अगर वो ऑड नंबर नहीं है यानी वो अगर even है तो रूम नंबर टू में रहेगा। ब्रैकेट क्लोज किया, एंटर किया, ये कंडीशन हमें देनी है।
अब यहाँ पे 472 है, इसका मतलब है ये रूम नंबर टू आया है, यानी ये हमने कंडीशन तो दी थी इज ऑड की कि अगर ये ऑड नंबर हो तो रूम नंबर वन में रहे, लेकिन ये ऑड ना होने की वजह से ये रूम नंबर टू में गया है। ये ड्रैग करते हैं, देखिए रूम नंबर वन और रूम नंबर टू का आइडेंटिफाई कैसे हो रहा है वो भी पता चल रहा है कि जो ऑड नंबर है वो तो रूम नंबर वन में है, जो even नंबर है वो आपके हैं रूम नंबर टू में। अगर आप इसको यहाँ पे भी चेक करना चाहते हैं तो यहाँ पे भी आप वापस चेक कर सकते हैं कि कौन सा even नंबर है और कौन सा odd नंबर है। यही फॉर्मूला हम अगर वापस लगाते हैं मॉड का तो यहाँ पे आपको ये बता देता है कि रिमाइंडर अगर वन बचता है या कोई ऐसी विषम संख्या वाला नंबर आता है तो वो आपका odd नंबर ही रहेगा, और जहाँ पे ज़ीरो आता है इसका मतलब वो even नंबर होगा। अगर आप यहाँ पे भी कैलकुलेशन करना चाहते हैं तो मॉड का फॉर्मूला यहाँ पे भी लगा सकते हैं। हमने मॉड लगाया, इस नंबर को लिया और इसको टू से डिवाइड कर दिया, ये देखिए जीरो बच रहा है। इसका मतलब यहाँ पे रूम नंबर टू हमने कंडीशन क्या दी थी, आप एक बार फॉर्मूला बार में चेक कर सकते हैं कि इफ यदि is odd यानी सी टू वाली वैल्यू अगर ऑड है तो वो रूम नंबर वन में और नहीं है तो वो रूम नंबर टू में। तो आइडेंटिफाई अलग अलग इस तरह से हो जाता है।